हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S22 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन स्लो चार्ज होता है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा, इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन को मोबाइल फोन को जब भी चार्ज करते हैं ना, तो आपको अपने फोन को चार्ज करने के लिए हमेशा अपने फोन के साथ वाला जो ओरिजिनल चार्जर होता है उसी को आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है ना कि हम किसी भी दूसरे फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा फ़ोन जो है ना स्लो चार्ज होता है, क्योंकि देखिए दूसरे मोबाइल फ़ोन का जो चार्जर होता है ना वो हमारे फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो फ़ोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है, इससे भी हमारा मोबाइल फ़ोन जो है ना स्लो चार्ज होता है, ठीक है। इन छोटी छोटी बातों का भी ध्यान रखना है। अब देखिए दोस्तों, अगला आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर ना कुछ छोटी मोटी कमियाँ आने लग जाती है। तो आपके मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। इसके अंदर आपको कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको एक काम और करना है। देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो चार्जर होता है ना, इस चार्जर का जो एक केबल होता है, इस केबल को आपको चेंज करके देख लेना है, ठीक है ना। दोस्तों होता क्या है कि जो चार्जर की जो केबल होती है ना पीछे वाली, तो ये जो है ना कभी कभी खराब हो जाती है। बाहर से देखने में ठीक ठाक लगती है, लेकिन इसके अंदर की साइड से थोड़ा बहुत फॉल्ट आ जाता है, जिसकी वजह से मोबाइल फ़ोन स्लो चार्ज होता है। तो आपको ये जो मोबाइल जो चार्जर का जो केबल है इसे आपको एक बार चेंज करके देख लेना है, ठीक है ना, और ओरिजिनल ही लेना है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है ना, जहाँ पर आप अपने चार्जर का प्लग अपने फोन से कनेक्ट करते हैं, तो मोबाइल फोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फोन के चार्जिंग पोर्ट में ना थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है। तो आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगाना है चार्जिंग पोर्ट में, नहीं तो होगा क्या कि चार्जिंग पोर्ट के जो अंदर के जो पार्टिकल्स है वो डैमेज हो सकते हैं, मोबाइल फोन का चार्जिंग पोर्ट बिल्कुल खराब हो सकता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको है ना सबसे ऊपर की साइड सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना सॉरी ये मैं आपको ना रीसेट लिखना है आपको यहाँ पे, तो मैं रीसेट लिख देता हूँ इस तरीके से। तो आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे की साइड है फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करेंगे तो इससे आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फोन स्लो चार्ज हो रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।